नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे India के फाइटर जेट इंजन के ऊपर, यानी कि दोस्तों आप ये भी कह सकते हैं कि Kaveri Engine के ऊपर हम बात करेंगे कि क्यों ये डेवलप नहीं हो सका और क्या संभावनाएं हैं इसके डेवलप होने के लिए और ये क्यों इतना ज़रूरी है हमारे लिए। आज इन्हीं के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि India ने ऑलरेडी 30 से 35 साल लगा दिए हैं इस फाइटर जेट इंजन को, जिसे हम Kaveri Jet Engine के नाम से जानते हैं, इसे डेवलप करने में। लेकिन दोस्तों हम फेल रहे हैं, इसे हम डेवलप नहीं कर सके। और ये बात दोस्तों गवर्नमेंट ने लोकसभा के अंदर भी लास्ट ईयर बता दी थी और लगभग 2000 करोड़ रुपए हम इसके ऊपर खर्च कर चुके हैं अगर हम पिछले 30 सालों की बात करें। और दोस्तों हमने तेजस फाइटर जेट के लिए इसे डेवलप करना शुरू किया था और अभी तेजस को जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन से ही पावर दी जाएगी, जो कि दोस्तों एफ चार सौ चार इंजन है और इसके लिए अभी डील भी हुई है, निन्यानवे इंजन को खरीदने के लिए जीई के साथ में डील की गई है। हालांकि दोस्तों ये कहा जा रहा है कि हमारे आने वाले फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट और नेवी के फाइटर जेट के लिए हम नेक्स्ट जनरेशन का फाइटर जेट इंजन जरूर बनाएंगे, लेकिन दोस्तों उसके ऊपर कोई काम होता अभी दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि दोस्तों जब फ्रेंच कंपनी सैफरन के साथ में बातचीत हुई तो वो भी फेल हो गई और अमेरिका की कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक के साथ में भी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र को लेकर बातचीत फेल हो गई। फ्रांस की कंपनी इसके अंदर बहुत ज़्यादा कॉस्ट बता रही है और दूसरी बात अमेरिका जो है वो इस तरह की टेक्नोलॉजी देना नहीं चाहता या फिर उसके पास इसका कोई कानूनन प्रावधान नहीं है। और अभी दोस्तों यूके की कंपनी रोल्स रॉयस के साथ में भी बातचीत चल रही थी और बताया जा रहा था कि एक जॉइंट वेंचर भी किया जा सकता है इस इंजन को बनाने के लिए, लेकिन अभी इसका भी कोई रिजल्ट आता दिखाई नहीं देता। और अगर दोस्तों ये बातचीत आगे बढ़ती है, सफल होती है, तो जॉइंट वेंचर से भी हमें कम से कम छः से सात साल लग जाएंगे इस इंजन को डेवलप करने में, और उसके बाद में दोस्तों उसके ट्रायल, सर्टिफिकेशन और फाइनली फिर उसका प्रोडक्शन, तो ऐसे में इसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। हालांकि दोस्तों अभी डीआरडीओ ड्राई Kaveri Engine के ऊपर काम कर रही है, जो आने वाले हमारे स्टेल्थ कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो कि अनमैन्ड होगा उसे पावर देने का काम करेगी। हालांकि ये भी एक अच्छा ऑप्शन है दोस्तों, क्योंकि इससे हमें ये फ़ायदा है कि एक तरह से हमारी टेक्नोलॉजी मैच्योर हो जाएगी एक अलग फील्ड के अंदर। और दोस्तों अब इसके लिए हमें करना क्या होगा, तो इसके लिए दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि एक इकोसिस्टम बनाना होगा प्राइवेट पब्लिक कंपनीज का, क्योंकि दोस्तों Kaveri Engine के लिए बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो लोकली डेवलप ही नहीं होती थी या नहीं की जा सकी, तो ऐसे में हमें वो कैपेबिलिटी लानी होगी, क्योंकि हम जब नेक्स्ट जनरेशन के फाइटर जेट तक विकसित कर सकते हैं तो इंजन के पार्ट को विकसित करना कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी बात, हमें ये काम छोटे इंजन से शुरू करना होगा दोस्तों, क्योंकि छोटे इंजन को जब हम विकसित करेंगे तो हमारी टेक्नोलॉजी कई तरह से मैच्योर होगी, उसके अंदर बहुत सी नई चीज़ें आएंगी।
और इसी तरह से दोस्तों फिर हम फाइनली Fighter Jet Engine के भी मैच्योर करने के ऊपर आगे बढ़ सकेंगे। और ऑलरेडी हमने जो Kaveri Engine बनाया है ये बहुत हद तक सफल भी हुआ है और इससे हमें डिज़ायर्ड थ्रस्ट नहीं मिला, जिसकी वजह से दोस्तों हम इसे पूरी तरह से सक्सेसफुल नहीं कह सकते। और ऐसे में दोस्तों जो ड्राई Kaveri Engine होगा उसी के जरिए ही कोशिश की जा सकती है कि ये इकोसिस्टम डेवलप हो प्राइवेट और पब्लिक कंपनीज का, और उसी से हम आगे बढ़ के इस इंजन को डेवलप कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों जो AMCA के लिए बोला गया है नेक्स्ट जनरेशन का इंजन, तो उसके लिए भी प्लान इसी तरह से ही होगा। धन्यवाद, जय हिंद।